हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में जैन दर्शन के बारे में पढ़ेंगे। जैन दर्शन संबंध जैन दर्शन से संबंधित हमने पहले भी पढ़ लिया है। जैन दर्शन के महत्वपूर्ण तथ्य और महावीर स्वामी के जीवन परिचय, चौबीस तीर्थंकर, ग्यारह गणधर आदि के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है। और जैन धर्म से संबंधित और जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज हम इस वीडियो में जैन दर्शन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जैन दर्शन होता क्या है, ये जैन दर्शन था क्या। तो देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में यहाँ के जो लोग हैं उनमें बहुत ज़्यादा अंधविश्वास, आडंबर वगैरह फैले हुए थे। और इससे पहले जो मतलब वैदिक धर्म था उसमें भी कई कर्मकांड आ गए थे, तो लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी। इसलिए देखिए, जब भी कोई बुराई समाज में आती है तो उसके नाश के लिए कुछ न कुछ तो हमें नया करना ही पड़ता है। और कोई न कोई ऐसा व्यक्ति भी आता है उभर कर, जो मतलब माध्यम बनता है, जो एक लीडर बनता है, और उसके पीछे पीछे लोग बाग मतलब अपनी सुविधा के अनुसार चेंजेस करते रहते हैं। तो ऐसा ही कुछ था जैन दर्शन, जिनके जो जिस जिसमें चौबीस तीर्थंकर हुए हैं और इनमें जो अंतिम तीर्थंकर है महावीर स्वामी, इनकी बातों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था हमारे समाज पर, हमारी धार्मिक व्यवस्था पर, और काफ़ी चेंज हुए थे उस टाइम पे। तो देखिए, मतलब ये जो जैन दर्शन है ये प्राचीन भारतीय दर्शन है। इसमें अहिंसा पर अत्यधिक बल दिया गया है। जैन दर्शन में चौबीस तीर्थंकर हुए हैं जो संसार के चक्कर में फंसे जीवों के कल्याण के लिए उपदेश देने के लिए इस धरती पर आए थे। ठीक है, और जो आपका जैन दर्शन है ये बहुतत्ववादी तथा बहु तथा बहुतावादी था। ठीक है, इसमें अनेकांतवाद की प्रधानता है। अनेकांतवाद किसे कहते हैं? मतलब जिसके अनुसार जगत में अनेक वस्तुओं का अस्तित्व है तथा प्रत्येक वस्तु अनेक धर्मों को धारण किए रहती है, तो ये होता है अनेकांतवाद। अब देखिए, अपने यहाँ पर जैन दर्शन के बारे में थोड़ा समझ लिया है। अब हम यहाँ पढ़ेंगे जैन दर्शन की विशेषताएं क्या-क्या थी। तो जैन दर्शन में वर्ण व्यवस्था, यज्ञ, कर्मकांड का विरोध किया गया है। ये एक नास्तिक दर्शन है, यानी वेदों में यह आस्था नहीं रखता। अनीश्वरवादी दर्शन, ये ईश्वर को मानता तो है लेकिन उसकी सर्वोच्चता को स्वीकार स्वीकार नहीं करता।
मतलब कि ईश्वर को तीर्थंकरों के नीचे स्थान दिया है। तीर्थंकरों को इसने पहले स्थान पर रखा है, ईश्वर को इसने तीर्थ, तीर्थंकर के बाद में स्थान दिया है। और जैन धर्म है ये अनेकांतवाद या सर्वात्मवाद में विश्वास करता है, अर्थात सभी प्राकृतिक सजीव निर्जीव वस्तुओं के लिए आत्मा यानी जीव होता है। अर्थात जैसे अपन उदाहरण के लिए देख सकते हैं, जैसे कोई मनुष्य है, पशु पक्षी है, पेड़ पौधे हैं, पर्वत है, नदी, पत्थर आदि, सब में क्या होती है? आत्मा होती है। जैन दर्शन में कल्प वृक्ष की अवधारणा प्रथम बार आई। ठीक है, कल्प वृक्ष की अवधारणा कौन से धर्म में आई थी? जैन धर्म में। अहिंसा पर इसमें ज़्यादा बल दिया गया है, अहिंसा पर, और काया क्लेश को तपस्या का अंग बताया है तथा इसके माध्यम से जीव की शुद्धि की बात की गई है। जैन धर्म बौद्ध धर्म तथा हिंदू धर्म के विपरीत सृष्टि को अनादि एवं अनंत मानता है। ठीक है, अर्थात अर्थात जैन धर्म के अनुसार सृष्टि के निर्माण व संचालन में ईश्वर की कोई भूमिका नहीं है। सृष्टि अपने स्वयं के नियमों से परिचालित होती है। ठीक है, सृष्टि में उत्थान व पतन का काल आता है, जिसे क्रमशः उत्सर्पिणी और अवसर्पिणी कहते हैं। सृष्टि के प्रत्येक चक्र में तिरसठ श्लाका पुरुष, चौबीस तीर्थंकर, अठारह चक्रवर्ती शासक होते हैं। वर्तमान में कौन सा काल चल रहा है जैन धर्म के अकॉर्डिंग? उत्सर्पिणी काल। जैन धर्म में आठ प्रकार के कर्म तथा अठारह प्रकार के पापों का उल्लेख किया गया है। सृष्टि का विकास जीव प्लस अजीव यानी आत्मा और जड़ के संयोजन से हुआ है। अब देखिए सृष्टि के विकास में सहायक जीव कौन कौन से हैं। जीव के अनेक प्रकार होते हैं जिनको दो भागों में बांटा गया है, जैसे कि मुक्त जीव और बंधनग्रस्त जीव। ठीक है, तो अभी आपका मुक्त जीव है ये क्या था? कैवल्य यानी मोक्ष प्राप्त व्यक्ति। अपने यहाँ पर एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे चौबीस तीर्थंकर, उनको मुक्त जीव कहा गया। फिर आता है बंधनग्रस्त जीव। तो बंधनग्रस्त जीव मतलब जीव का जब कर्म व पुद्गलों के साथ संयोजन हो जाता है तो जीव बंधनग्रस्त हो जाता है तथा दुख भोगता है। इस अवस्था में जीव अपने स्वाभाविक गुणों, जो कौन कौन से स्वाभाविक गुण? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य, अनंत आनंद, अर्थात अनंत चतुष्टय का पतन करता है।
जैसे बंधनग्रस्त जो जीव होता है भाई, जिसमें बंधन होते हैं, जो ये मान लीजिए कि एक व्यक्ति है, वह नॉर्मल जीवन जी रहा है अपना, तो वह भी है तो जीव में ही तो तो उसको अपन बोलेंगे बंधनग्रस्त जीव, ठीक है। अब आता है बंधन की दो प्रक्रियाएं हैं, ये कौन कौन सी है? आश्रव और बंधन। तो आश्रव किसे कहते हैं? जीव की ओर कर्म पुद्गल। अब पुद्गल क्या था? स्थूल भौतिक पदार्थ पुद्गल कहलाते हैं। तो जैसे कोई जीव है और उसका पुद्गल की ओर जीव जीव जो आश्रव है ये किसे कहेंगे अपन? जीव की ओर कर्म पुद्गल, अर्थात मनुष्य जो भौतिक पदार्थ है उनमें उलझा रहता है। फिर बंधन क्या होता है? जीव के साथ कर्म पुद्गल का संयोजन। सृष्टि के विकास में सहायक अजीव। अजीव पांच प्रकार का होता है। कौन कौन से हैं पांच प्रकार? धर्म, अधर्म, काल, आकाश और पुद्गल। धर्म क्या था? गति में सहायक, अधर्म स्थिरता में सहायक, काल समय में सहायक, आकाश स्थान में सहायक, पुद्गल स्थूल भौतिक पदार्थ, ठीक है। जैन दर्शन में मोक्ष की दो प्रक्रियाएं हैं, संवर तथा निर्जरा। तो संवर किसे कहेंगे? जीव की ओर कर्म पुद्गलों के प्रवाह को रोकना, ठीक है। निर्जरा जीव में पहले से व्याप्त पुद्गल को हटाना। ये क्या है दोनों? जैन दर्शन में मोक्ष की दो प्रक्रियाएं हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आज हमने यहाँ पर जैन दर्शन के बारे में पढ़ा और जैन दर्शन के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए आप WhatsApp पे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको नई नई जानकारी प्राप्त हो सके।